हेलो दोस्तों, आपकी यूट्यूब चैनल पढ़ाई विद रवि पे आप सबका स्वागत है। आज हम इस परसेंटेज के पार्ट फाइव में हम आज चर्चा करेंगे जो सवाल पिछले लेक्चर पार्ट फोर में रह गए थे उन सवालों को, और फिर कुछ अलग कंसेप्ट को सीखेंगे आज, ठीक है। तो इस हमारा चैप्टर कंप्लीट होते ही, परसेंटेज का पार्ट फाइव कंप्लीट होते ही हम इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग वाले सारे सवाल को हल कर पाएंगे। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं अपने आज के सवालों के साथ। तो इससे पहले स्टार्ट करने से पहले हम पिछले जो दो तीन सवाल हम देख लेते हैं, जिससे कि आपका एक रिकैप हो जाए कोई चीज़ों का। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। देखिए इस तरह से सवाल हम देखते हैं। हाँ, ये सब सवाल देखिए आपने देखा होगा। चलिए देखिए ये सवाल आप देख रहे होंगे। तो बोला है कि चीनी की कीमत चालीस परसेंट बढ़ जाए तो एक परिवार बीस किलो कम चीनी का प्रयोग करता है, जिससे खर्च दस परसेंट कम हो जाता है। तो वर्तमान खपत ज्ञात करें। हम इस सवाल को बनाने के लिए तीन चार तरीका बताया था मैंने। तो सबसे जो आसान तरीका मैंने बताया था वो आप अगर याद होगा आपको, मैंने बोला कि बस आप हंड्रेड मान लो कोई भी वस्तु का दाम, जैसे चीनी, हाँ मैं चीनी का दाम सौ मान लिया। अब जो चालीस परसेंट बढ़ जाएगा तो चीनी का दाम एक सौ चालीस हो जाएगा, ये तो पता होगा आपका। अगर आपने हंड्रेड माना है तो चीनी का दाम एक सौ चालीस हो जाएगा। मैंने बोला सौ अगर आप मानते हैं तो सौ से जितना बढ़ा बढ़ाने के लिए बोले सौ में जोड़ दो, जितना परसेंट घटाने के लिए सौ में घटा दो, इसलिए मैं सौ मानता हूँ। क्योंकि देखिए सौ का चालीस परसेंट बढ़ाना है तो पहले सौ का चालीस परसेंट निकालना पड़ेगा, चालीस बटा सौ कर देंगे, सौ से सौ कट जाएगा तो चालीस आया, सौ का चालीस परसेंट चालीस आया और उतना बढ़ाना था, चालीस जोड़ेंगे तो एक सौ चालीस हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से मैंने बताया था। ओके, ये करने के लिए मैंने बताया था। उसके बाद मैंने बताया था कि जब ऐसे लिखने के बाद फिर आप देखिए डायरेक्टली खर्च में क्या बढ़ रहा है, खर्च दस परसेंट कम हो रहा है ना, तो समझ लीजिए खर्च कितना हो गया, सौ से नब्बे हो गया। यही आपको चीज़ करना है। यहाँ पे आपने वस्तु का दाम माना है और फिर यहाँ पे वस्तु को दाम बढ़ाया और फिर जो खर्च है ना इस वस्तु के दाम से ही कर देना। जो ये जो लास्ट में तैयार होता है ना, ये लास्ट में जो अनुपात आता है, मैंने इसको सब कुछ मैंने करके बताया था कैसे आता है ये, ठीक है। ये आता है आपका खपत का अनुपात, ये ध्यान रखिएगा। तो ये खपत का अनुपात आ गया, इसको सिंपल कर सकते हैं, चौदह अनुपात नौ भी हो जाए कोई दिक्कत नहीं है। बोला कि एक परिवार बीस किलो कम चीनी का प्रयोग करता है। देखिए पहले चौदह किलो उपयोग कर रहा था, अब नौ किलो उपयोग कर रहा है। कितना किलो कम कर रहा है उपयोग, पाँच किलो। सवाल में कितना बोला, बीस किलो। किताब बोला है कि बीस किलो कम उपयोग कर रहा है, हम बोलेंगे पाँच किलो। कहने का तो यहाँ पर जो अनुपात में पाँच यूनिट है जो बीस किलो के बराबर है, तो एक यूनिट कहीं ना कहीं चार किलो के बराबर होगा। तो जो निकालना गुना करते हैं। पूछा है कि वर्तमान खपत ज्ञात करें, वर्तमान में कितना खपत कर रहा है भैया, नौ, नौ से गुना करते हैं, नौ चौका छत्तीस।
ये आपका था सवाल जो कि सबसे आसान तरीका जो इस सवाल का बनाने का यही है। बाकी मैंने बताया था कि आप खप, आप प्राइस लिखिए, फिर आप खपत लिखिए, फिर आप खर्च लिखिए और उस तरह से बनाइए। मैंने वो भी तरीका बताया था जो कि आप पिछले परसेंटेज का पार्ट फोर में देखिएगा, तब वहाँ से आपका क्लियर हो जाएगा ये कंसेप्ट, ठीक है। इस तरह से हम अगले सवाल की ओर चलेंगे। तो देखिए यहाँ पे क्या बोला गया है, एक चाय की कीमत एक सौ पच्चीस रुपया से डेढ़ सौ किलो हो, डेढ़ सौ रुपये किलो हो गया। तो चाय की पहले हम कीमत देख रहे हैं किस अनुपात में बढ़ गया, एक सौ पच्चीस से कितना हो गया भैया, एक सौ पचास। ओके, इस तरह के सवाल है। तो एक सौ पच्चीस रुपया से एक सौ पचास रुपया हो गया चाय की कीमत, तो हमको तो ये नहीं बढ़ा कितना परसेंट बढ़ा है, ये हमें ज्ञात करना पड़ेगा। तो हम एक सौ पच्चीस रुपया था दाम, एक सौ पचास रुपया दाम हो गया, तो पच्चीस रुपया दाम बढ़ गया। कहाँ से बढ़ा, एक सौ पच्चीस से बढ़ा। कोई भी संख्या का बढ़ोतरी कब निकालेंगे, कोई भी संख्या का घट रहा है कितना कब निकालेंगे, उस संख्या से जितना बढ़ गया है उस संख्या को रखेंगे ऊपर में, और जिसके रिस्पेक्ट में, किसके रिस्पेक्ट में निकाल रहे हैं, तो 125 से 25 बढ़ा है ना, 25 कहाँ से बढ़ा है, 125 से ना, तो इसको रिस्पेक्ट में इंटू हंड्रेड कर देंगे, पच्चीस पच्चीस बीस। तो यहाँ से हमारा क्या आ गया भाई कि वो जो हमारा, हम डायरेक्टली ये ना बोल के हम ये बोल सकते हैं कि चाय की कीमत, चाय की कीमत में 20 परसेंट की बढ़ोतरी हो गई। अगर चाय की कीमत में 20 परसेंट की बढ़ोतरी आई, ये नहीं देगा तो बात वही हुआ, ठीक है। चाय की कीमत में 20 परसेंट की बढ़ोतरी होने पर, तो हमने क्या इस तरह का सवाल कैसे बनाइए, चाय की कीमत सौ मानिए, बीस परसेंट बढ़ा दीजिए, फिर आप देखिए खर्च क्या है, इसका यही टाइप हो, मासिक खर्च दस परसेंट बढ़ गया तो एक सौ दस हो जाएगा, सौ से दस परसेंट बढ़ा के दस होगा। अब यही आपका अनुपात जो आएगा वो खपत का, पहले बारह खपत कर रहा था, अभी ग्यारह खपत कर रहा है। किताब में बोला दो किलो कम कर दिया, हम बोलेंगे कितना खप कम किया, एक, तो यही दो किलो किताब बोल रहा है, हमारे अकॉर्डिंग एक किलो है। निकालना है वास्तविक व वर्तमान खपत ज्ञात करें, स्टार्टिंग में क्या खपत था और अभी क्या खपत है, वास्तविक मतलब स्टार्टिंग, स्टार्टिंग में बारह खपत था, ये तो ये हमेशा क्या आता है, नहीं आप ध्यान रखिएगा, ये हमेशा नहीं आता है। हमने बारह से गुना किया ट्वेंटी फोर, हमने ग्यारह से गुना किया ट्वेंटी टू, बाईस के जी और चौबीस के जी इस सवाल का उत्तर है। इस तरह से आपका कोई भी सवाल आएगा आप कर पाएंगे। मैंने इस तरह के सवालों को बहुत सारे सवाल बनाए पिछले लेक्चर में, तो वहाँ से भी आप देख सकते हैं। अगले सवाल की ओर चलते हैं। देखिए, यदि चीनी की कीमत को तीस परसेंट घटा दिया, चीनी की कीमत को तीस परसेंट घटा दिया गया, तो यहाँ से ये हो सकता है ना कि सौ था सत्तर हो गया होगा। अरे तीस परसेंट घटाना मतलब सौ सौ सत्तर कर दिए डायरेक्टली, पाँच परसेंट बढ़ेगा। खपत कितना बढ़ेगा, ओनली केवल पाँच परसेंट घटेगा, सॉरी, तो नाइन्टी फाइव कर देंगे, पाँच परसेंट घटा तो नाइन्टी फाइव कर देंगे। हम इसको पहले अनुपात निकालेंगे, चौदह पच्चीस सत्तर और उन्नीस पच्चीस पंचानवे, चौदह पच्चीस सत्तर और उन्नीस पच्चीस पंचानवे हमारा यहाँ पे आ गया, तो चौदह उन्नीस ये रेशियो आ गया, अब ये कटेगा नहीं, ठीक है। ये किस चीज़ का रेशियो आता है ये आपको ध्यान रखना चाहिए, खपत का रेशियो आता है, कोई दिक्कत नहीं होगा। अब आगे हम देखते हैं, उसका प्रारंभिक खर्च पैंतीस किलो था, ठीक है, उसका प्रारंभिक खर्च पैंतीस किलो था, तो सवाल में पूछा क्या है, बोला कितना किग्रा उपयोग को बढ़ाना चाहिए। सवाल में जैसे जैसे बोलता है सवाल को हर पूरा सवाल को पढ़ना जरूरी है आपको, ठीक है, जल्दी जल्दी में नहीं पढ़ना है। तो स्टार्टिंग में खर्चा पैंतीस किलो था, लेकिन आपके अनुसार कितना खर्चा है स्टार्टिंग में देखिए तो चौदह किलो है ना स्टार्टिंग में खर्च, बाद में उन्नीस हुआ, बढ़ा कितना पाँच के जी, यही तो पूछ रहा है कितना बढ़ाए, तो पाँच से सात दूनी चौदह, नहीं सात से नहीं कटेगा, ये दो सते चौदह और पाँच सते पैंतीस, पच पचे पच्चीस बटा दो, पच्चीस बटा दो मतलब क्या हुआ, पच्चीस का आधा, बटा दो जहाँ रहेगा मतलब आधा, पच्चीस का आधा कितना होता है साढ़े बारह के जी। इस सवाल का उत्तर साढ़े बारह के जी आ गया। यहाँ तक कि आपका कोई दिक्कत नहीं होगा। दो तीन सवाल हमने क्लियर कर लिया। अब हम चलते हैं आज का जो हम पढ़ने वाले हैं उस तरह के सवालों की ओर, ठीक है। चलिए, तो ये आप देख रहे हैं आज के सवाल हमारे आएंगे। तो देखिए, चलिए चलिए आज के सवालों की ओर हम आते हैं। हम्म, क्या है हमारा, देखिए सवाल अगर आप लोग देख रहे होंगे, थोड़ा मैं जूम कर देता हूँ, ज़्यादा नहीं थोड़ा। कह रहा है कि <clears throat> कंप्यूटर की दाम में बीस परसेंट की बढ़ोतरी होने पर इसकी बिक्री में पच्चीस परसेंट की कमी आ जाती है, तो आय में प्रतिशत परिवर्तन बताएं। अब ये उस तरह का सवाल नहीं है कि खर्च की बात कर रहा है, वस्तु के दाम बढ़ने पर वस्तु के खपत में, ये सब सवाल नहीं है। तो एक थोड़ा ये अलग टाइप नहीं होगा, वही टाइप है, लेकिन इसको बनाने का तरीका वही होगा। कंप्यूटर के दाम में बीस परसेंट की बढ़ोतरी हुई, आपको पता है भाई बीस परसेंट का मतलब होता है एक बटा पाँच। कहने का मतलब वस्तु का दाम पहले पाँच था, एक बढ़ा तो कितना हो जाएगा छः। हमने बताया था कि बस इसको आप परसेंट को फ्रैक्शन में चेंज करना सीखिए और उस तरह के सवाल होते हैं। पहले दाम जो था कितना हो गया, पहले दाम था पाँच, अब दाम कितना हो जाएगा छः, क्योंकि एक बढ़ाया गया। इसकी बिक्री, बिक्री हमने लिख दिया बिक्री, इसकी बिक्री में पच्चीस परसेंट की कमी आती है। पच्चीस परसेंट का कमी का मतलब हो गया माइनस वन बाई फोर। कोई दिक्कत, कमी है तो ऊपर में माइनस लिखिए और नीचे में एक बटा चार तो होगा। पच्चीस का वैल्यू होता है एक बटा चार, तो माइनस क्योंकि कमी हुआ, तो पहले था चार बिक्री, अब हो गया एक बिक्री। पहले चार सामान बेच रहे थे, अब तीन सामान बेच रहे हैं क्योंकि एक कमा गया। तो देखिए यहाँ पर जो आय आएगा, जो इनकम उसको होगा, अगर उसने वो वस्तु को पाँच रुपये बेच रहा था, चार ग्राहक आ रहे थे, चार वस्तु बिक रहा था, चार कंप्यूटर बिक रहा था, तो पाँच रुपया दाम था, चार वस्तु कंप्यूटर बिक रहा था, तो बीस रुपया इनकम इनकम हो रहा होगा। लेकिन जब इसने छः रुपया दाम बढ़ाया या छः रुपया कर दिया इनकम वस्तु का दाम, तो तीन बिकने लगा, छः छः या अठारह रुपया। ये दाम और बिक्री, दाम और जो वस्तु का जो क्वांटिटी, बिक्री क्या है, क्वांटिटी है, मात्रा है।
बिक्री की मात्रा है, कितना बिक रहा है। तो जब दाम में बिक्री से गुना करेंगे तो आपका क्या आएगा, इनकम, कितना आपके पास इनकम हो रहा है, कितना आपके पास पैसा आ रहा है, तो वही चीज इसमें चल रहा है। तो आपने देखिए यहाँ पर आप देखिए, पहले आय बीस रुपया था, अब इसका आय दो रुपया हो गया, तो दो रुपया क्या हुआ, घट गया ना, अठारह हो गया है, इसका दो रुपया घटा है यार, तो घटा कहाँ से, बड़ा से घटता है बीस से। कह रहा है कि आय में प्रतिशत परिवर्तन क्या होगा, दो बटा बीस करके हंड्रेड कर देंगे, दो दहें के सौ, तो दस परसेंट की क्या आई भाई, कमी आई ना, तो आपको यहाँ कमी लिखना जरूरी है। ऐसा नहीं ऑप्शन में दस परसेंट बढ़ोतरी रहे तो ये मार के नहीं निकलना है, क्योंकि वास्तविक आय बीस था जो अब की आय अठारह हो गई है, अब की आय अठारह हो गई है, तो वास्तविक जरूरी है कि हम हंड्रेड परसेंट क्या सोच बोल सकते हैं कि इसमें क्या हुआ भाई, इसमें डायरेक्टली आपने कमी किया है। तो देखिए सवाल इसी तरह से आते हैं, जैसे कि यहाँ पे कंप्यूटर के दाम में बीस परसेंट की बढ़ोतरी बोला है, तो और भी सवाल कैसे आएंगे, जैसे बोलेगा कि टिकट के दाम में इतना परसेंट बढ़ोतरी होने पर जो यात्रियों की संख्या में कमी आती है, या यहाँ पे कमी होने पे यात्रियों की संख्या वृद्धि आती है, इस तरह के सवाल आएंगे जिसमें गुणनफल के रूप में इनकम होगा। जैसे कि जितना वस्तु का दाम रहेगा, जितना वस्तु बिकेगा उसके अकॉर्डिंग उसका इनकम होगा। जैसे कि अगर हम पाँच वस्तु बेचते हैं, एक का दाम दस रुपया, तो पचास रुपया इनकम होगा। तो जहाँ पे गुणनफल वाला फैक्टर काम करेगा उसमें ये इस चीज़ का उपयोग करेंगे, चाहे वो कोई भी चीज़ हो, चाहे तो वो आयत की लंबाई में और चौड़ाई में वृद्धि करके कुछ किया जाए, तो वहाँ पर भी इस तरह के सवाल को हम बनाते हैं। कैसे भी आएगा सवाल तो आपको इसी फॉर्म में सॉल्व करना है, आसानी सॉल्व होगा। और फ्रैक्शन का फ्रैक्शन का उपयोग करना है हर जगह, ठीक है, आपको हर जगह फ्रैक्शन का उपयोग करना है, ठीक है। तो अगले सवाल की ओर चलेंगे हम, जो अगला हमारा सवाल है, देखिए यहाँ पे क्या बोला कि चावल की दाम में चालीस परसेंट की बढ़ोतरी होने पर इसके खपत में बीस परसेंट की कमी आ जाती है, तो खर्च में प्रतिशत परिवर्तन क्या होगा। अब देखिए चावल के दाम में चालीस परसेंट की बढ़ोतरी किया तो हम इसको क्या कर सकते हैं भाई, देखो दाम, ठीक है, दाम हो गया चालीस परसेंट की बढ़ोतरी। देखिए आपको अगर पता नहीं होगा, आपने मैंने बोला था जितना भी फ्रैक्शन है सबको आपको याद रखना। चालीस परसेंट का अगर आप इससे समय बचेगा, चालीस परसेंट का मतलब होता है दो बटा पाँच, चालीस बटा सौ करेगा तो दो बटा पाँच आएगा काट छाट के, तो बढ़ोतरी हुआ तो प्लस टू बाई फाइव लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और नीचे वाला मैंने क्या होता है, नीचे वाला हमेशा क्या होता है, ओरिजिनल वैल्यू, वास्तविक वैल्यू। तो वस्तु, वस्तु का जो रियल वैल्यू था पाँच रुपया था, पाँच रुपया दाम था, अब हो गया दो बढ़ के सात रुपया, तो दाम में हुआ पाँच से भैया सात, ठीक है, ये दाम पाँच से कितना हो गया, सात हो गया। चलिए यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, ये पाँच कौन ओरिजिनल, ये ध्यान रखिएगा ओरिजिनल और ये न्यू। अब आगे मैंने आगे क्या बोला है, आगे देखिए क्या बोला है, बोला है कि इसके खपत में, देखिए खपत क्या होता है, जितना वस्तु का दाम रहेगा और जितना किलो आप खाइएगा उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर खर्चा आएगा। अगर पाँच किलो वस्तु का दाम पचास रुपए के जी है, दो किलो खा रहे हैं तो सौ रुपया खर्चा, वस्तु का दाम सौ रुपये के जी है, तीन किलो खा रहे हैं तीन सौ रुपया खर्चा, सारे गुना पे डिपेंड है कि नहीं, ये आप समझ चुके होंगे। तो खपत में बीस परसेंट की कमी, तो बीस परसेंट को आप क्या लिख सकते हैं भाई, एक बटा पाँच, लेकिन माइनस एक कमी है ना तो माइनस एक, तो वस्तु का दाम मतलब खपत पाँच किलो कर रहे थे, खपत क्या होता है, खपत किलो में होगा, लीटर में होगा, खपत तो इस खपत मतलब मात्रा हो गया, ये क्या हुआ मात्रा, ये चाहे तो किलो में होगा चाहे तो लीटर में होगा, ठीक है, जो भी समझ लीजिए। तो पाँच में से एक चला गया चार, पहले पाँच किलो खा रहा था, अब ये चार किलो बस खाएगा। तो देखिए पहले पाँच रुपया दाम था तो पाँच किलो खा रहा था, पच्चीस रुपया खर्चा हो रहा है बाबू, देखिए पच्चीस रुपया खर्चा हो रहा है इसका। आगे ये सात रुपया हो गया तो अब इसका चार किलो खा रहा है तो अट्ठाईस रुपया खर्चा हो रहा है। देखिए दोनों पर डिपेंड है कि नहीं, गुणनफल पे डिपेंड है, गुना पे डिपेंड है। तो इस तरह के सवालों को ऐसे ही करने का तरीका है। पूछ रहा है कि खर्च में कितना क्या हुआ, तो पहले खर्च पच्चीस था, खर्च अट्ठाईस हुआ, तो आपको देखते हैं दिमाग में आ गया कि खर्च क्या हो गया, बढ़ गया, खर्च क्या हो गया, बढ़ गया। तो आपका ऑप्शन जो भी होगा वृद्धि वाला गया तो कंफर्म हो गए। तो कितना बढ़ा, तीन बढ़ा। बढ़ता कहाँ से, मैंने कितना बार बताया कि अगर ये चीज़ नहीं करने आता, बढ़ा कहाँ से, छोटा से बड़ा होगा ना, कोई भी चीज़ छोटा है तब तो बड़ा हो जाएगा, बड़ा से क्या होगा, छोटा हो सकता है, छोटा से बड़ा और बड़ा से छोटा होता है, ये ध्यान रखिएगा। तो कमी होगा जब तो बड़ा से कमी होगा और बढ़ोतरी होगा तो छोटा से होगा। तो तीन बढ़ा है कहाँ से, पच्चीस से बढ़ गया इंटू हंड्रेड, तो कितना परसेंट का वृद्धि हुआ भाई, बारह परसेंट बढ़ गया हमारा खर्चा। कितना परसेंट बढ़ गया, बारह परसेंट की वृद्धि। इस तरह से सवालों को आप कर सकते हैं, चाहे वो सवाल कैसा भी रहे, आप उस तरह के सवालों को इजीली सोल्व कर सकते हैं, कहीं भी कोई परेशानी नहीं होगा। अब हम चलते हैं अगले सवाल की ओर। देखिए आ गया, कह रहा कि पेट्रोल की दाम में छियासठ पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट की कमी होने पर, कहीं पे छियासठ पॉइंट छः छः परसेंट भी दे देगा, उसका मतलब यही होता है, मैंने सब बताया था कि छियासठ पॉइंट छः छः परसेंट का मतलब भी वही होता है, ओके, जो छियासठ पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट का मतलब है। चौदह पूर्णांक दो बटा सात का मैंने बताया था कि चौदह पॉइंट अट्ठाईस होता है। तो कहीं कहीं आपको दशमलव में परसेंटेज देगा तो वहाँ पे डरना नहीं है। मैंने बोला कि इस तरह की चीज़ों को प्रैक्टिस करना पड़ेगा। जो फर्स्ट का क्लास हुआ उसमें यही चीज़ बताया गया फर्स्ट की सेकंड क्लास में, तो आप वहाँ पर से पूरा देख सकते हैं, तो आपका गलती नहीं होगा कभी। अब देखिए तो छियासठ पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट की कमी हुई है दाम में, तो हम पहले लिख लेते हैं दाम छियासठ पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट को फ्रैक्शन में अगर आपने चेंज किया तो दो बटा तीन होता है, दो बटा तीन होता है। तो कहने का मतलब तीन दाम था और दो कम गया, माइनस कमी है कि तो माइनस, तो पहले तीन दाम था और दो कमा तो एक हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट एक हो जाएगा। और खपत, खपत हो जाए, खपत और खर्च में अंतर है, खर्च पैसे के मामले में होगा और जो खपत है वो आपकी क्वांटिटी के मामले में होगा, मात्रा के मामले में। तो चौदह पूर्णांक दो बटा सात परसेंट, अब वस्तु का दाम घटेगा तो जरूरी है कि उसको हम ज्यादा खरीदेंगे, चौदह पूर्णांक दो बटा सात परसेंट का वैल्यू होता है एक बटा सात, ये आपको पता हो। तो इतना बढ़ोतरी हुआ कहने का तो पहले सात वस्तु खरीद रहे हैं, सात लीटर पेट्रोल खरीद रहे होंगे। अरे पेट्रोल तो लीटर में चलेगा, किलो में चलेगा नहीं, तो एक ज्यादा आप खरीद रहे हैं, आठ खरीद रहे हैं। यहाँ से आप क्या निकाल सकते हैं बताइए? यहाँ से आप तो निकाल सकते हैं ना भाई कितना खर्च उसका पड़ रहा है। पहले तीन रुपया दाम था, तीन रुपये लीटर था, तो सात लीटर यूज कर रहा था, इक्कीस रुपया खर्चा हो रहा था, अब ये आठ रुपया खर्चा कर रहा है। देखिए इतना कम है यार, अब आठ रुपया खर्चा हो रहा है इसका। ओके, तो देखिए जब अब आठ रुपया खर्चा हो रहा है तो वस्तु के दाम में देखिए इसके व्यक्ति में खर्च में कितना परिवर्तन आया, तो वस्तु का दाम में इतना परसेंट का कमी होने के बाद भी ये सोच लो कि इतना अपना जो बढ़ोतरी है बहुत कम किया, ठीक है। तो कितना बढ़ाया भाई, बढ़ोतरी कितना कम किया भाई, बढ़ोतरी को कम कर दिया, तेरह रुपया कम हो, कितना कम कम हो गया, तेरह रुपया। तेरह रुपया कमा, कहाँ से कमा, एक ऐसे ओरिजिनल से कमेगा, ये ओरिजिनल कमी भी होगा ना तो ओरिजिनल आपका छोटा हो जाएगा, कमी होगा तो ओरिजिनल आपका बड़ा हो जाएगा, और जब फायदा होगा तो ओरिजिनल आपका छोटा हो जाएगा। ये ध्यान रखिएगा, ये ध्यान रखिएगा। कमी और बढ़ोतरी मैंने अच्छे से बता दिया है कि बड़ा से कमी और छोटा से बढ़ोतरी। तो इक्कीस, इक्कीस से कमाना तेरह, कितना कमा, तेरह इंटू हंड्रेड। अब सोल्व करते रहिए, तेरह बटा इक्कीस गुने सौ को करते रहिए। देखिए अगर नहीं सोल्व कर पाते हैं, मैं इसको तो साइड में कर देता हूँ, ये हो जाएगा भाई तेरह सौ बटा इक्कीस, भाग दीजिए इक्कीस को अगर भाग दीजिएगा छः से तो एक सौ छब्बीस आएगा, चार बच जाएगा शेष तो चालीस हो जाएगा, इक्कीस दो से नहीं लगेगा, इक्कीस एकम तो लगा सकते हैं ना, तो उन्नीस शेष बच जाएगा बटा इक्कीस, ये हमारा उत्तर आ गया। इतना परसेंट क्या हो गया भाई, कमी। इस तरह से सवालों को आप बना सकते हैं, सवाल कैसे भी आए आपका कभी गलत नहीं होगा। आपको बस ध्यान रखना फ्रैक्शन के लिए, मैं जो तरीका बता रहा हूँ वो आपको एकदम ध्यान में, एकदम दिमाग में कंठस्थ याद रखना। आगे चलते हैं, अगला सवाल है आपका, देख लीजिए, बहुत सिंपल सवाल है। क्या चीनी के दाम में, मैं इतना प्रैक्टिस करवा दे रहा हूँ कि आपका कभी गलत होगा ही नहीं। पर चीनी के दाम में, फिर दाम बता, दाम हम लिखते हैं ग्यारह पूर्णांक एक बटा नौ परसेंट का वृद्धि होने पर, बढ़ोतरी होने पर, बढ़ जाने पर, कुछ भी बोले एक परिवार, इतना को पहले हम निकालते हैं। मैंने क्या बताया था भैया कि ग्यारह एक और नौ जहां भी रहे, ग्यारह एक नौ जहां भी रहे तो आपको दो चीज याद रखना। अगर नीचे में नौ है तो एक बटा नौ होगा, फिक्स है हंड्रेड परसेंट। अगर यहाँ पर रहता है ग्यारह, यहाँ पर रहता नौ, तो एक बटा ग्यारह हो जाता। तो जो नीचे में है, जो नीचे में है वही फ्रैक्शन हो जाएगा एक बटा नौ। अब चेंज सोल्व करके देख लीजिएगा, एक बटा नौ ही आएगा। तो बढ़ोतरी हुआ तो ऊपर वाला क्या हो जाएगा, प्लस। तो वस्तु का दाम पहले नौ था, अब वस्तु का दाम दस हो गया। तो वस्तु का जब दाम बढ़ेगा तो खपत क्या कर देंगे हम, कम कर देंगे। खपत क्या कर देंगे हम, कम कर देंगे।
खपत कितना हो गया देख लीजिए। तो खपत में सोलह पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट, अब सोलह पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट को हम लिखते ही हैं एक बटा छः, पता होगा आपको, ये सब आपने पढ़ा होगा तो पता होगा, नहीं तो निकालते रहिए। जब जब आए ना, जब जब आप इसको सोल्व करिए, सोलह तेरह अड़तालीस दूनी पचास बटा तीन, ऐसे करिए तो आपको याद हो जाएगा। कमी हुआ ना एक माइनस, तो पहले छह किलो चावल चीनी खरीद रहे थे, अब पाँच किलो खरीदेंगे। खर्चा क्या होगा भाई, खर्च तो निकाल सकते हैं कि दोनों का नौ रुपया था तो छह किलो तो नौ छक्का चौवन, दस रुपया था तो पाँच किलो पचास रुपया होगा। तो वस्तु का दाम में हमने चार, माने बस हम जो खर्चा मेरे मेरा हो रहा था उसको हम चार रुपया कम कर दिए पहले के मामले में, तो कहाँ से कम होगा, बड़ा से कम होगा। बड़ा कौन है भाई, चौवन है, इंटू हंड्रेड, दो दूनी चार, सत्ताईस दूनी चौवन, तो दो सौ बटा सत्ताईस होगा। इसको आप सोल्व कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। दो सौ बटा सत्ताईस को सोल्व करिएगा तो <clears throat> आपका हो जाएगा बीस सत्ते, ठीक है, सत सत्ते उन्नीस, तो बीस सत्ते एक सौ चालीस और उनचास, एक सौ नवासी, ठीक है, तो सात रेशियो सॉरी सात पूर्णांक ग्यारह बटा सत्ताईस, देख लीजिएगा इसका सोल्व करके। तो सवाल ऐसे ही आते हैं, ज़्यादा कुछ सवाल अलग नहीं आते हैं। तो इस तरह के सवालों को अगर प्रैक्टिस रखिएगा, साथ में जो बुक आपके पास है वो बुक अगर बनाइएगा तो कभी गलत होने वाला नहीं है, ये आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगले सवाल की ओर चलते हैं, अगला हमारा सवाल क्या है, चलिए ओके, इस तरह के सवालों का हम आगे करते हैं। मैं इसको क्लियर नहीं किया, चलिए देखिए ये सवाल है। अब ये सवाल है, देखिए कह रहा है ना खाने की तेल की कीमत में 25% बढ़ जाती है, तो तेल का कीमत है ना वो 25% बढ़ गया। अपना बजट को सही रखने के लिए, मतलब जो खर्चा कर रहा था वो तेल के तेल के मामले में, अगर तेल के मामले महीना में अगर वो मतलब अगर सौ रुपया खर्चा कर रहा था तो उसको सौ रुपया आगे भी खर्चा करना है, सौ रुपया आगे भी खर्चा करना है। तो पूछ रहा है कि तेल का उपयोग में, मतलब उस सौ रुपया के खर्चा को बराबर बरकरार रखने के लिए उसने जो खर्चा तेल का जो उपयोग था, पहले मान लेते दस किलो खर्चा कर रहा होगा तेल, तो अब उसमें कुछ कमी कर दिया, उस तरह से बीस परसेंट तेल का उपयोग में कम कर दिया, तो व्यय खर्च में क्या परिवर्तन। अब सवाल में ये सवाल को देखने के है ही नहीं, इसका उत्तर नो चेंज होगा। अब डायरेक्टली इस सवाल को कैसे बना दिए, अब देखिए बोला है कि अपने बजट को सही रखने के लिए जो जो खर्चा कर रहा था ना तेल के मामले में, उसको वही रखना है, तो खर्चा बढ़ा ही नहीं रहा, खर्चा को परिवर्तन आप परिवर्तित रख रहा है। और नीचे में पूछ रहा है कि बताइए खर्चा में क्या परिवर्तन है। जब तुम खर्चा नहीं बढ़ा रहे हो तो खर्चा तुम्हारा नहीं बढ़ेगा, नो चेंज। अब देखिए कैसे भाई, खाने की तेल में पच्चीस परसेंट बढ़ जाती है तो ये हमारा क्या हुआ, कीमत या दाम, पच्चीस परसेंट बढ़ना का मतलब है भाई एक बटा चार, मतलब खाने की कीमत, मतलब तेल था उसका दाम पहले चार रुपया, दाम पाँच रुपया हो गया। अब उपयोग बीस परसेंट कम कर दिया, उपयोग खपत, खपत है ना, उपयोग मतलब खपत हो गया। बीस परसेंट का मतलब एक बटा पाँच होता है, एक बटा पाँच कम करने का मतलब कि पाँच से पहले चार हो गया। अब जब कीमत का उल्टा खपत आता है, चार पाँच पाँच चार, चार पाँच पाँच चार, जब कीमत का उल्टा खपत आता है तो आपको पता होगा कि जो खर्च है वो अपरिवर्तित होता है। ये मैंने बताया था आपको। उल्टा समझिए कि जब खर्च अपरिवर्तित की बात करें तो कीमत का उल्टा खपत हो जाता है, और जब कीमत का उल्टा खपत आपका सवाल में दे दिया है तो खर्च अपरिवर्तित हो जाएगा। करना ही नहीं, सोल्व क्यों करेंगे। देखिए चार पचे बीस, चार पचे बीस, खर्च में कोई परिवर्तन है, बीस था, बीस अभी भी है, तो नो चेंज। तो सवाल को यहाँ से देखते ही सवाल को मैंने बता दिया। इस सवाल में दस सेकंड लगने का था, दस से पाँच सेकंड के अंदर सवाल को बना सकते थे। ये सवाल S S C C P O दो हज़ार सोलह में पूछ चुका है, ये सवाल S S C C P O दो हज़ार सोलह में पूछ चुका है, और जितने भी मैं सवाल करवा रहा हूँ सारे सवाल कहीं ना कहीं एग्जाम में पूछ चुके हैं, तो आपका कभी गलत होने का कोई चांसेज है ही नहीं, कोई चांस है ही नहीं। तो अगले सवाल की ओर हम चलेंगे। अगला सवाल हमारा है, देखिए तो ये सवाल है, कह रहा है कि चावल की कीमत में तीस रुपया की प्रति किलो की कमी हो गया। जो चावल का जो दाम था, जो चावल का जो दाम था उसमें तीस रुपये पर किलो में कमी हो गया। अगर मान लेते सौ रुपये किलो दे रहा था चावल तो सत्तर रुपये हो गया होगा। जो भी दाम था उसमें तीस रुपये का कमी हुआ। बस सवाल में ये बोला है, वो व्यक्ति है जो सात सौ बीस रुपया लेके आता था मार्केट, लेकिन अब उसको दो किलो ज़्यादा मिल रहा, जितना भी पहले मिल रहा था उससे दो किलो ज़्यादा चावल मिल रहा है। तो बताइए कि स्टार्टिंग में उसका दाम क्या था, चावल का दाम जो शुरुआत में था, जो शुरुआत में वो कितना रेट था, रेट क्या था, इस सवाल को हमको सोल्व करना। ये बहुत ही इजी सवाल है। आप इस सवाल को देखिए, इस सवाल को तो बाई ऑप्शन करना सबसे अच्छा तरीका। आइए हम करते हैं इस सवाल को बाई ऑप्शन और एक्स के तरीके से, जो आपको अच्छा लगे उस तरह से इस सवाल को आप बनाइएगा। ओके, तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए हम पहले देखते हैं एक्स पे, एक्स पे कैसे सवाल बन सकता है। जो आपका बेसिक अप्रोच है, आप क्या करिएगा कि चावल की कीमत में तीस किलो की तीस रुपये प्रति किलो बढ़ गया। तो कहने का मान लेते वस्तु का दाम, पहले चावल का दाम एक रुपये के जी था, एक रुपये प्रति के जी था, ठीक है, एक रुपया दाम था। अब उसमें तीस रुपया कमी हो गया, मतलब एक्स माइनस तीस, जो भी रहा एक्स का दाम जो भी रहा हो उसमें तीस रुपया कमी आ गया। तो बताइए अगर सात सौ बीस रुपया मार्केट लेके जाते होंगे तो आपको चावल कितना मिल रहा होगा, बाई एक्स करना पड़ेगा। अरे जैसे कि आप सात सौ बीस रुपया मार्केट लेके गए हैं और मान लें चावल का दाम नब्बे रुपया है एक किलो का, तो नौ अठी बहत्तर आठ किलो चावल मिलेगा। तो आप उसके एक किलो के भाग, एक किलो जो रेट है उसके भाग देते तब तो आपको निकलता है ना कितना टोटल क्वांटिटी।
तो यहाँ पे टोटल सात सौ बीस रुपया लेके गए, एक किलो रुपये दाम था तो पता चल गया सात सौ बीस बटा एक्स, ठीक है। अब हम दोबारा गए जब मार्केट तो हमें पता चला कि चावल का दाम गया कम, एक्स माइनस तीस हो गया, तो अब तो हमें ज़्यादा क्वांटिटी मिलेगा, ये तो हंड्रेड परसेंट पता है कि ज़्यादा क्वांटिटी मिलेगा। तो ये जो क्वांटिटी है, जैसे कि मान लेते हैं कि एक आपको मैं बेसिक अप्रोच देता हूँ कि सात सौ बीस रुपया दाम था चावल, सात सौ बीस रुपया पूरा पूरी पैसा लेके आता था मार्केट, चावल का दाम मान लेते हैं कि नब्बे रुपये के जी था, ओके, ऐसे ही बता रहे हैं आपको। तो नौ अठी बहत्तर आठ किलो चावल मिल रहा था। अब जब दोबारा गए मार्केट तो सात सौ बीस रुपये के जी हो गया चावल, सात सौ बीस सॉरी सात सौ बीस रुपये लेके गए मार्केट, और चावल का दाम तीस रुपये कम गया, नब्बे से तीस के बाद साठ रुपये हो गया चावल का दाम। तो बारह छक बहत्तर, बारह रुपया चावल, बारह किलो चावल मिला। पहले आठ किलो मिल रहा था, अब बारह किलो, तो कितना किलो ज़्यादा मिला चावल, तो आप कहिएगा चार किलो ज़्यादा चावल मिला। तो यहाँ पे वही बोला कि दो किलो चावल ज़्यादा मिला, कहने का मतलब दोनों का जो अंतर है वो दो के जी के बराबर है। बात तो यही हो गया ना, दोनों का जो अंतर है ये दो के जी के बराबर है, समझ गए होंगे। तो यहीं पर अगर आप, ये तो आपका बेसिक जो तरीका होता है एक्स पे बनाने का, वो तरीका मैंने बताया कि एक्स पे ऐसे ही सवाल बनेगा, ये चीज कर लीजिए। और उसके बाद अब एक्स का मान, क्योंकि बोला कि वस्तु की प्रारंभिक कीमत ज्ञात करिए, वस्तु की प्रारंभिक कीमत हमने कितना माना, एक पे माना, स्टार्टिंग में कितना माना कि एक रुपये किलो बिक रहा था। अगर यहाँ पे देता कि वस्तु की वर्तमान कीमत ज्ञात करिए, तो जो भी ऑप्शन उठाते उसमें अगर यहाँ पे कमी कहा तो आपको जोड़ना पड़ता, उसमें अगर बढ़ोतरी कहा तो उसको घटाना पड़ता। ये आप लोग ध्यान रखें। लेकिन यहाँ यहाँ सीधे बोल दिया कि प्रारंभिक कीमत क्या हो। प्रारंभिक कीमत कहने का मतलब भैया आप डायरेक्टली समझ लीजिए कि स्टार्टिंग में कीमत क्या था। तो बाई ऑप्शन अगर 120 लेते हैं, बाई ऑप्शन अगर 120 लेते हैं तो आप देखिए, चलिए नब्बे ले, पहले नब्बे लीजिएगा, ऐसा लीजिए जो कि आपको कट सके। तेरह, एक सौ तेरह और ग्यारह से कटेगा सात सौ बीस, नहीं कटेगा, तो आप ऑप्शन लीजिएगा पहले नब्बे, तो नब्बे लीजिएगा तो डायरेक्टली मन में कर सकते हैं। अच्छा बहत्तर, सात सौ बीस बटा नब्बे, एक शून्य से एक शून्य बहत्तर, नौ अठी बहत्तर, देखिए सात सौ बीस बटा नब्बे करिएगा तो कितना हो जाएगा बताइए, तो नौ अठी बहत्तर होगा कि नहीं। अब जब आगे बढ़िएगा तो फिर इसी मैंने क्या बोला कि यहाँ पे एक्स का मान रखना। अब जब प्रारंभिक कीमत आपने नब्बे माना तो घटा हुआ कीमत कितना होगा, एक्स माइनस तीस, साठ रुपया हो गया होगा, तो बारह छक बहत्तर। तो देखिए कितना किलो का डिफरेंस आया, चार किलो। लेकिन सवाल में क्या बोल रहा भैया, डिफरेंस दो किलो का ही होना चाहिए। तो आपका ये ऑप्शन गया, ये ऑप्शन काम से गया। अब 120 ऑप्शन बचा है, 120 ऑप्शन लेके चलते हैं, ठीक है। अब देखिए 120 ऑप्शन अगर जब लेके चलिएगा, 720 बटा 120, वस्तु प्रारंभिक कीमत आपने एक माना तो आपने 120 रखा। अब जब तीस रुपया घटेगा तो नब्बे रुपया हो जाएगा वस्तु का दाम। 120 में से 30 घटाएंगे, बारह छक बहत्तर और नौ अठी बहत्तर, छः और आठ कितना डिफरेंस हो गया, दो का, माइनस उससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है, इसमें माइनस उससे कोई मतलब है नहीं क्योंकि किलो माइनस में होता नहीं है। आप इसको आगे रख लीजिए, इसको पीछे रख लीजिए, ठीक है, बड़ा से छोटा घटता है आपको पता है। तो दो के जी तो आपको पता चला कि वस्तु का जो स्टार्टिंग में दाम था एक सौ बीस रुपया था। तो इस तरह से सवालों को आप कर सकते हैं, इजली वे में कर सकते हैं, लेकिन आपको जो अप्रोच अपनाना है ये एक्स पे ना अपनाते हुए बाई ऑप्शन चलना है, डायरेक्टली बाई ऑप्शन चलना है, ये एक्स नहीं लिखना, ये जो मैंने एक्स लिखा वो आपको नहीं लिखना। क्या करना है इस सवाल को बनाने का भाई एकदम मात्र एक से एक, एक ही तरीका है इस सवाल को बनाने का, केवल एक ही तरीका है। क्या है मैं बताता हूँ, ठीक है, सॉरी ये बार बार मिट जा रहा है। देखिए इसको पहले मैं मिटा लेता हूँ, उसके बाद जब तक ओके चलिए देखिए, अब देखिए सवाल में सात सौ बीस बटा एक ऐसे करके लिखना नहीं, एग्जाम में डायरेक्टली क्या करना है, जब इस तरह के सवाल देखिए कि परसेंट ना देके डायरेक्टली मूल्य घटा रहा है पैसा के मामले में, तो सात सौ बीस में दो किलो ज़्यादा खरीद पा रहा है, तो आप डायरेक्टली बाई ऑप्शन उठाइए, पहले उठाते नब्बे, चलिए आप सेकंड उठाते उठाते एक सौ बीस पे आइएगा, तो सीधे आप लिखिए सात सौ बीस बटा एक सौ बीस, मन में कैलकुलेट कर सात सौ बीस रुपया लेके जा रहे हैं, एक सौ बीस रुपये किलो है तो छः किलो लेंगे। अब जो प्रारंभिक कीमत एक सौ बीस माने हैं तो घटा हुआ कीमत नब्बे होगा, तो सात सौ बीस में फिर भाग दिया नब्बे से तो आठ आ जाएगा, तो पता चलेगा छः में से आठ गया दो। अब डायरेक्टली बिना सोल्व किए बना सकते हैं, बिना सोल्व किए मतलब कहने का मतलब कि आप इसको मन में रखिए और मन में इस सवाल को बना सकते हैं, कहीं पे भी गलत नहीं होगा, ठीक है। इस तरह का सवाल होगा। देखिए अगला सवाल चलेंगे, अगला सवाल को आप मन में बनाइए, बना, बनाने का कोशिश करिए। बोला कि चीनी की कीमत में दो रुपया किलो कम होने पर, दो रुपये प्रति केजी कम होने पर चीनी चार किलो चीनी सोलह रुपये में ज़्यादा खरीद पाता। कह रहा एक व्यक्ति सोलह रुपये में चार किलो चीनी ज़्यादा मिलता है, सोलह रुपये लेके आता था मार्केट, लेकिन जब दाम कमा तो चार किलो ज़्यादा मिलने लगा। तो जब सोलह रुपये मार्केट लेके आता लेके आता था बाई ऑप्शन करिएगा, सोलह से तीन कट रहा है, नहीं कट रहा तो आप तीन नहीं लीजिएगा पहले ऑप्शन में। ये सब समझिए कि ऑप्शन कैसा लेना, तीन तो आपको लेना ही नहीं, सोलह से तीन कटेगा नहीं, चार लिए डायरेक्टली, सोलह में चार से भाग दिए तो चार किलो चीनी पहले मिल रहा था, प्रारंभिक कीमत ये ध्यान दीजिएगा यहाँ पे जब प्रारंभिक कीमत मानिएगा, ओरिजिनल वैल्यू मानिएगा, ओरिजिनल वैल्यू इंग्लिश में ओरिजिनल वैल्यू अगर मानिएगा, ठीक है, रियल वैल्यू मानिएगा, तब आपको अगर जो घटाना है तो घटाइए, बढ़ाना है तो बढ़ाइए। अदरवाइज अगर यहाँ पे वर्तमान वैल्यू दे ज्ञात करने के लिए बोल रहा है, ऑप्शन में वर्तमान वैल्यू है, तब आपको देखना है कि अगर कमी हुआ तो जोड़ दीजिए, ठीक है। तो इस तरह से देखिए सोलह बटा चार के चार के जी पहले प्राप्त हो रहा था, अब वस्तु में दो रुपया प्रति केजी दाम कम गया, पहले चार रुपया प्रति केजी दे रहा था, अब दो अब दो रुपया प्रति केजी देगा, तो दो अट्ठी सोलह। अब आठ के जो केजी प्राप्त हो रहा था, कितना केजी ज्यादा प्राप्त हो रहा है भाई, चार के ज्यादा प्राप्त हो रहा है। आपका ये सेटिंग खा गया, ऑप्शन डायरेक्टली आपका ऑप्शन बी हो गया। ज्यादा समय आपको लगा, एक परसेंट आपको समय इसमें ज्यादा नहीं लगेगा, चाहे सवाल किस तरह का भी है, ठीक है, सवाल किस तरह के। देखिए अब आपको जैसे कि आपको क्या यहाँ पे समझना है, जो मैं समझाना चाहता हूँ, देखिए मैं समझाना चाहता हूँ, अगर यहाँ पे बोल दे वस्तु की वर्तमान कीमत क्या होगी, ठीक है, जब वर्तमान कीमत दे दी आपको वस्तु की, तो यहाँ पे ऑप्शन में मान लेते हैं रहता दो रुपये प्रति केजी, ओके, ऑप्शन में रहता दो रुपये प्रति केजी। अब ऑप्शन सब देखते हैं, अभी भी क्या उठाना आपको, जो सोलह से कट जाए, तो वस्तु की वर्तमान कीमत अगर दो रुपया मानिएगा तो अभी दो रुपया मार्केट लेके जा रहे हैं, तो आठ केजी वस्तु लेके आ रहे हैं, ओके, आठ केजी वस्तु लेके आ रहे हैं। लेकिन सवाल में क्या बोला है कि वो चार किलो चीनी यहाँ पे देखिए, जब वर्तमान कीमत की बात करेगा तो आपने दो माना है, अभी की ना, अभी क्या कीमत है, अभी घटा हुआ कीमत है, क्योंकि ऊपर सवाल में बोला कि दो रुपये प्रति केजी कम हो गया तो घटा हुआ कीमत है, तो दो रुपया अभी दाम है तो पहले चार रुपया होगा, तो सोलह बटा चार करके चेक कर लेंगे तो चार केजी, देखिए आठ आठ केजी अभी मिल रहा है और चार केजी पहले मिला, तो यहाँ पे चार केजी। तो जब यहाँ पे वर्तमान दिया रहे तो यहाँ पे ध्यान रखिए कि वर्तमान दिया है तो वर्तमान में क्या करना है भाई, अगर यहाँ पे वस्तु के दाम में कमी हुआ है तो आपको उसको रियल लाने के लिए जोड़ना पड़ेगा, वस्तु के दाम में बढ़ोतरी हो रहा है तो रियल लाने के लिए आपको घटाना पड़ेगा, ये आपको ध्यान रखना है इस तरह के सवाल। अब जो आपका सवाल है, ये सवाल बहुत ही पेचीदा आपको लगता होगा, लेकिन ये सवाल को मैं छह तरीके से बताऊंगा, अच्छा एक तरीके नहीं छह तरीके से मैं बताऊंगा, ठीक है। और उस सवाल को आप बहुत इजीली बनाइएगा, जो तरीका आपको अच्छा लगता है, जो तरीका आपको सही लगता है उस तरीका बताइए जिस तरीका में आपका समय बचता है, ओके। तो इस वस्तु का पहले फॉर्मेट समझिए, वस्तु फॉर्मेट क्या है। गेहूं की कीमत में 20 परसेंट की कमी होने पर, गेहूं का दाम कुछ था उसमें 20 परसेंट की कमी हो गया, एक व्यक्ति 320 रुपया में, वो व्यक्ति 320 रुपया मार्केट लेके जाता था, लेकिन जब कमी हुआ तो उसको 5 किलो चीनी गेहूं अधिक मिल रहा है, पहले से 5 किलो गेहूं अधिक मिल रहा है। इस सवाल में यही चीज है। अब इस सवाल को देखिए, हम फॉर्मेट आप समझ चुके हैं, फॉर्मेट क्या होता है। चाहे तो प्रारंभिक कीमत पूछेगा, चाहे तो वर्तमान कीमत पूछेगा, चाहे तो प्रारंभिक खपत पूछेगा, चाहे तो वर्तमान खपत पूछेगा। इस सवाल में यही चीज पूछ सकता है और ज्यादा कुछ भी नहीं पूछ सकता है, ये आप लोग समझिए। इस सवाल को करने का जो तरीका है, पहले एक्स पे, फिर सौ पे, फिर फ्रैक्शन पे, फिर चलेंगे हम सारे चीजों पे करेंगे चर्चा। तो आइए हम पहले देखते हैं इस सवाल का जो तरीका क्या है भाई, इस सवाल का तरीका पहले अपना। ओके चलो, आप अज्यूम करिए सौ रुपया लेके जा रहे थे, थे आप मार्केट, ओके, सेब लेने गए, सौ रुपया मार्केट लेके जाते थे रोज रोज, सौ सेब का दाम था पच्चीस रुपये के जी, ओके, हालांकि होता नहीं है पच्चीस रुपये के जी, लेकिन पच्चीस रुपये के जी सेब, पच्चीस रुपये के जी दाम था और सौ रुपये लेके जाते थे, तो कितना के जी प्राप्त होगा आपको, चार के जी, ओके। अब जब दोबारा गए मार्केट, एक सप्ताह बाद गए मार्केट, एक सप्ताह बाद आपको पापा जी मार्केट भेजें तो पता चला कि भाई इसका जो दाम है ना बीस रुपये के जी हो गया, इसका दाम बीस रुपये के जी हो गया। अब आपको कितना प्राप्त होगा भाई, पाँच के जी होगा कि नहीं प्राप्त होगा, ये बताइए। पहले चार के जी प्राप्त हो रहा होगा, अब पाँच के जी प्राप्त हो रहा होगा। तो सवाल में देखिए यही बोला है कि एक व्यक्ति, देखिए वस्तु का दाम में क्या परसेंट चेंज आया ये अभी नहीं बताया गया, लेकिन सवाल में जो पूछा गया सीधे ये बोला गया कि वस्तु का दाम में इतना परसेंट की वृद्धि होने पर वो व्यक्ति सौ रुपया में एक किलो ज्यादा सेब खरीद रहा है। यहाँ पे वही बात है ना, सौ रुपया में एक किलो ज्यादा सेब खरीद पा रहा है, पहले जो खरीद रहा था उससे एक किलो ज्यादा खरीद पा रहा है, तो वस्तु का क्या दाम था ये ज्ञात करना, यही सब सवाल आता है। तो आपने सौ पे ये किया तो पता चला क्या यहाँ पे ये तरीका बैठ रहा। तो अगर आप एक से बनाइएगा, आप देखिए अगर एक से बनाते हैं, देखिए मैं अभी हट जाता हूँ, अगर आप एक से बनाते हैं क्या करिएगा कि मान लेते हैं कि सात सौ बीस रुपया मार्केट लेके जा रहे थे, कितना मार्केट लेके जा रहे थे यहाँ पे देखिए सवाल में देख लीजिए आप, तीन सौ बीस था ना, सॉरी तीन सौ बीस था, ओके। देखिए तीन सौ बीस रुपया मार्केट लेके जा रहे थे भाई, वस्तु का दाम में बीस परसेंट की कमी आई है, वस्तु का दाम में बीस परसेंट की कमी आई है। तो मान लेते हैं वस्तु का दाम एक सौ रुपया था, एक सौ रुपया था। अगर अभी वस्तु का दाम एक सौ रुपया है तो इसमें बीस परसेंट कमी कैसे लिखेंगे? हमने बताया था कोई भी कमी निकालना है या बढ़ोतरी निकालना है तो एक्स का बीस परसेंट निकालिए, एक्स का बीस परसेंट निकालिए तो आपका निकल जाएगा कमी। तो एक्स का पहले बीस परसेंट निकालते हैं तो क्या आ जाएगा देखिए, हम्म, आपका आ जाएगा two x y, sorry one x by five आ जाएगा, ठीक है, एक्स बाई फाइव। इसको अगर आप सोल्व करते हैं तो आपका कितना आ जाता है भाई, एक्स बाई फाइव आ जाता है। तो ये एक्स बटा पाँच क्या आया, एक्स बटा पाँच आया कमी। पहले वस्तु का दाम एक सौ रुपया था और उसमें एक्स बटा पाँच ही कमी आ गए, तो वस्तु का दाम ओरिजिनल क्या हो गया, एक्स माइनस एक्स बटा पाँच, यही तो आया। तो फोर एक्स बटा फाइव अगर सोल्व करके देखिएगा तो कुल मिला के बात यहाँ पे ये हुआ कि बस तीन सौ बीस रुपया मार्केट लेके जा रहे थे तब एक सौ रुपये किलो था, एक रुपये किलो था, अब तीन सौ बीस रुपये मार्केट लेके जा रहे हैं, अब फोर एक्स बटा पाँच रुपये किलो है, बटा पाँच के ऊपर कर दिए, तब हमको पाँच किलो ज़्यादा प्राप्त हो रहा। इस तरह से सवाल आएगा।
ओके, अब एक्स का वैल्यू सोल्व कर लीजिए, जो उत्तर आएगा वो आपका उत्तर हो जाएगा, जो उत्तर आपका आएगा वो एक्स का वैल्यू आएगा, तो आपको पता चला कि वास्तविक कीमत क्या है और रियल वैल्यू क्या है, ठीक है। इस तरह से सवालों को आप सोल्व कर सकते हैं, ठीक है, इस तरह के सवालों को आप सोल्व कर सकते हैं। एक्स पे, एक्स पे थोड़ा ये पेचीदा हो जाएगा कि आप एक्स का बीस परसेंट निकाल रहे हैं कमी, एक्स बटा पाँच कर रहे हैं, ये आप अगर नहीं समझ पा रहे हैं तो देखिए आप समझिए, देखिए मान लेते वस्तु का दाम सौ रुपया है, उसमें बीस परसेंट का कमी कर रहा है, तो बीस बटा सौ निकालिए, पहले बीस परसेंट क्या आ रहा है वो निकालिए, तो बीस आया, सौ का बीस परसेंट बीस आया, और बीस से क्या है कमी करना है, तो सौ से बीस कमी होता कितना हो जाएगा अस्सी। तो वही तो हमने क्या एक्स का पहले बीस परसेंट निकाला और एक्स में फिर पहले हमने बीस परसेंट जोड़ा, तो क्या आ गया एक्स बटा पाँच आ गया, एक्स बटा पाँच आ जाएगा इस सवाल का, ठीक है। तो इस तरह से सवालों को आप कर सकते हैं बाई एक्स। अब बाई एक्स आपको करने में थोड़ा प्रॉब्लम होगा, अब एक्स का वैल्यू निकाल रहे हैं तो पता चल रहा है कि लॉन्ग चला जा रहा है, टाइम चला जा रहा है, ठीक है। अब क्या उपाय हो सकता है, अब इस सवाल में देखिए क्या उपाय हो सकता है। अब इस सवाल को आप अगर देख रहे होंगे, देखिए गेहूं की कीमत में बीस परसेंट की कमी होने पर एक व्यक्ति तीन सौ बीस रुपया में पाँच किलो चीनी अधिक खरीद रहा है। तो जो सबसे अच्छा तरीका है, जो सबसे अच्छा तरीका है वो अपनाना है क्या कि बीस परसेंट कमी हुआ ना तीन सौ बीस में। अगर मान लेते हैं कि देखिए एक बात बताइए आप, अगर सौ रुपये के जी था चीनी, ठीक है, सौ रुपये के जी चीनी था, तो आप पाँच किलो चीनी खरीदते होंगे मान लेते हैं, तो पाँच सौ रुपये खर्चा हो रहा होगा आपका, पाँच सौ रुपये मार्केट लेके जा रहे होंगे इस सोच के कि पाँच सौ रुपये लेके जाएंगे पाँच किलो चीनी लेके आएंगे। आपको जब गए तो पता चला कि बीस परसेंट चीनी का रेट गिर गया, कहने का मतलब चीनी का रेट कितना हो गया अस्सी, सौ का बीस परसेंट घटना मतलब अस्सी हो गया है, बीस परसेंट घट गया। और अगर आप चीनी कितना खरीदेगा पाँच किलो, आप चीनी कितना खरीदेगा पाँच किलो ही चीनी खरीदेगा, चीनी आप पाँच किलो ही खरीदना आपको घर में, तो कितना होगा चार सौ। तो पहले चार सौ खर्चा हो रहा, आप पहले पाँच सौ खर्चा हो रहा था, अब चार सौ खर्चा हो रहा है। कितना कमा खर्चा देखिए तो सौ रुपया खर्चा कमा कितना पाँच सौ में इंटू हंड्रेड, तो पता चला कि खर्चा ही बीस परसेंट घट गया जब आपका वस्तु का कीमत भी सौ परसेंट बीस परसेंट घट गया। यहाँ से कि आप सीखें कि खर्चा ही बीस परसेंट घट गया और कीमत ही बीस परसेंट घट गया, यहाँ पे ये चीज हुआ। तो कुल मिला के यहाँ पे समझाने का मतलब यही है, आपको थोड़ा दिक्कत हो रहा होगा लेकिन दोबारा देखें समझ आएगा कि तीन सौ बीस रुपया वो लेके जा रहा था, जब वस्तु की दाम में बीस परसेंट की कमी आई है तो कुल मिला के ये पूरा जो उसका तीन सौ बीस का खर्चा हो तो उसमें बीस परसेंट का कमी आ जाएगा, वो बीस परसेंट अब कम खर्चा करेगा तो तीन सौ बीस का बीस परसेंट निकालेगा, चौसठ रुपया उसका बच जाएगा। वस्तु की दाम में बीस परसेंट की कमी होने से अब उस व्यक्ति के पास चौसठ रुपया बच जा रहा है। अब क्या हुआ कि चौसठ रुपया उसके पास बच रहा है ना, तो वो आदमी समझदार है, वो चौसठ रुपया के बदले बोल रहा है कि चौसठ रुपया के बदले आप हमको और सामान ही दे दीजिए, तो दुकानदार उसको पांच किलो अधिक दे दिया। इस चौसठ रुपया के बदले पांच किलो अधिक दे दिया, मतलब समझ गए कि चौसठ रुपया में पांच किलो खरीद लिया, तो वस्तु का दाम कितना हो गया बारह रुपया अस्सी पैसा।
अरे चौंसठ रुपया बचा, उसके बदले आप बोलेंगे आप उसके बदले आप सामान ही दे दीजिए, तो चौंसठ में आपको चौंसठ रुपया ना देने के जगह पे आपको पाँच किलो अधिक दे दिया, तो चौंसठ क्या है का मतलब चौंसठ रुपया पाँच किलो का दाम है, एक किलो का दाम बारह रुपया अस्सी पैसा, जो कि आपका वर्तमान कीमत है। ओके, अब जब बारह रुपया अस्सी पैसा वर्तमान कीमत आ गया तो प्रारंभिक कीमत भी ज्ञात कर सकते हैं। ये बारह रुपया अस्सी पैसा वर्तमान कीमत है, बारह रुपया अस्सी पैसा क्या है भैया, वर्तमान कीमत है, तो प्रारंभिक कीमत भी पूछ रहा सवाल में, ठीक है। हालांकि कभी कभी सवाल में एक ही चीज पूछेगा, दो चार नहीं पूछेगा, पूछ भी सकता है। तो बारह रुपया अस्सी पैसा प्रारंभिक कीमत है, तो मुझे एक बात बताइए, ओके, मुझे एक बात बताइए, ये बारह रुपया अस्सी पैसा प्रारंभिक कीमत है, आपको जाना है, सॉरी बारह रुपया वर्तमान कीमत है, आपको जाना है प्रारंभिक कीमत पे, और स्टार्टिंग का क्या रेट था, तो ये बारह रुपया अस्सी पैसा क्या बीस परसेंट कमी होने के बाद कहने का मतलब ये अस्सी के बराबर है। कोई भी चीज देखिए ऐसे नहीं समझ पाना, ऐसे समझिए, ठीक है। वस्तु का दाम में बीस परसेंट कमी होने का मतलब कहने का मतलब भाई एक बटा पाँच कमी हो गया मतलब चार हो गया, वस्तु का दाम चार हो, चार हो गया, वस्तु का दाम पहले पाँच था, वस्तु का दाम चार हो गया, वस्तु का दाम पहले पाँच था। यहाँ पे बारह रुपया अस्सी पैसा आज का दाम है चार के बराबर, तो निकालना है पहले का दाम पाँच से, ऐसे भी कर सकते हैं, चाहे अस्सी बटा सौ भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ से आप सोल्व करिएगा तो पता चल जाएगा आपको, चार तिया ही बारह, चार तिया ही बारह और चार बत्तीस, ठीक है, थ्री पॉइंट मतलब आप करिएगा ना तो सोलह, सोलह रुपये प्रति केजी है था वस्तु का दाम स्टार्टिंग में। ओके, ऐसे करके आप निकाल सकते हैं। जब आप इस चीज का उपयोग करिएगा तो आप ऐसे निकाल सकते हैं। मैं इससे भी हल्का तरीका बताऊंगा जो कि आपको ये सब करना ही नहीं है, ये सब करना ही नहीं है। लेकिन मैं ये चीज क्यों बता रहा हूँ कि आपको जो भी आप किसी का ना किसी का यही अच्छा लगेगा, किसी को यही अच्छा लगेगा कि तीन सौ बीस का बीस परसेंट निकालेंगे, डायरेक्टली पाँच से भागा देंगे उत्तर। कभी वर्तमान कीमत ही केवल पूछते तो ये तो सबसे अच्छा तरीका है। ओके, बारह रुपये अस्सी पैसा डायरेक्टली आंसर आ जाएगा, आगे जाना ही नहीं है। आप पूछ रहा प्रारंभिक कीमत खपत क्या, जब सोलह रुपये के जी था तीन सौ बीस पे लेके जा रहे हैं तो बीस के जी खरीद रहे होंगे, टोटल तीन सौ बीस रुपये लेके जा रहे थे मार्केट, सोलह रुपये के जी था तो बीस रुपये बीस के जी खरीद रहे थे ना। अब भी मार्केट तीन सौ बीस रुपये लेके जा रहे हैं, अब बारह रुपये अस्सी पैसा है तो आप कितना के जी खरीदेगा, तो पच्चीस किलो खरीदेगा। ये नहीं निकालना तो पहले बीस किलो खरीद रहे थे, अब पाँच किलो अधिक मिला तो पच्चीस किलो खरीद रहे होंगे, डायरेक्टली कर देना। तो इस ये चीज है जो इसको आप पीछे करके फिर से देखिएगा, दो बार तीन बार देखिएगा, आपके दिमाग में घुस जाएगा ना तो कभी नहीं निकलेगा। ये आपका दो, पहले मैंने बताया एक्स पे, मैंने ये बताया। अब मैं एक और तरीका बताऊंगा। एक और तरीका बताने से पहले मैं एक आपको ट्रेलर दिखाऊंगा। ट्रेलर क्या दिखाऊंगा भाई, आप देखिए ट्रेलर क्या है।
सौ रुपया लेके जा रहे थे मार्केट, ओके, सौ रुपया यहाँ आपको खर्चा करना है चीनी में। चीनी का दाम बीस रुपया था, पाँच किलो खरीदे, चीनी का दाम पच्चीस रुपया होगा तो आप चार, अब चार किलो खरीदेगा। यही होगा ना कि चीनी का दाम बीस रुपया था तो आपने पाँच किलो खरीद रहा था, अब चीनी का दाम पच्चीस रुपया होता आप चार किलो खरीद रहे हैं। तो कहने का जो वस्तु का दाम है इसका अगर अनुपात निकालते हैं चार पच्चीस बीस, पाँच पच्चीस पच्चीस, वस्तु का दाम चार रुपया था, फिर वस्तु का दाम पाँच हो गया, खपत पाँच रुपया और चार रुपया। ये देखिए इसका उल्टा हो रहा है नहीं, ये दाम है इसका उल्टा क्या हो रहा है, खपत। ये खपत है ना, किलो खरीद रहे हैं, ये सौ है, जो ये सौ क्या है, सौ क्या आप बताइए, सौ है जो खर्च है और जो कि अपवर्तित है, सौ चेंज ही नहीं हो। मैंने बताया था जब खर्च अपवर्तित रहे, जब खर्च अपवर्तित रहे, जब खर्च में कोई चेंज ना हो तो दाम का उल्टा हो जाएगा खपत, दाम का उल्टा, दाम के रेशियो का उल्टा खपत का रेशियो होता है। मैंने ये बहुत बार बताया है, आप लोग समझ चुके हो। तो यहाँ पर तो यही तरीका किया है ना, बताइए तो यहाँ पर तो वही तरीका है, आप अगर देख रहे हैं तो यहाँ पे वही तरीका मैं इसको हटाता हूँ। यहाँ पर 320 रुपया ही तो मार्केट लेके जा रहा है, अलग कहाँ लेके जा रहा है, 320 रुपया ही तो खर्च कर रहा है हमेशा। तो जब 320 रुपया ही खपत कर रहा है तो गेहूं की कीमत में 20% की कमी आई है, तो 20% का कहने का मतलब एक बटा पाँच, एक की कमी, तो वस्तु का दाम पहले पाँच था, वस्तु का दाम चार हो गया, ये दाम हो गया तो खपत यहाँ से चार बटा पाँच, चार पाँच हो जाएगा कि नहीं बताइए। जब 320 रुपया ही खर्चा करना है इसको, तो वस्तु का दाम पहले चार था, अब, अब पहले पाँच था, अब चार हो गया, तो वस्तु का खपत भी अब चार हो गया, फिर पाँच हो जाएगा। यही तो आप कर सकते हैं। ओके, अब कुछ तो कर सकते हैं नहीं। तो जब ये तरीका है, ये तरीका है, तो आपको सवाल में सीधे बोल दिया कि पाँच किलो गेहूं अधिक मिलता है, पहले चार किलो गेहूं ले रहा था, पाँच किलो गेहूं ले रहा है, तो एक किलो गेहूं अधिक मिल रहा है। किताब बोल रहा है पाँच किलो, हम बोलेंगे एक किलो। अब जो निकाल निकाल लीजिए, निकाल लीजिए वस्तु का खपत, क्योंकि खपत से तुलना करें तो खपत ही निकलेगा। वस्तु की पहले निकाल लीजिए प्रारंभिक खपत, चार से गुना किए पाँच सौ के बीस रुपया पहले, बीस के जी पहले खा रहे थे। अब अगर पाँच से गुना करते हैं, मैंने क्या बोला किताब जो बोला उसको ऊपर रखिए पाँच किलो, हम नीचे रखे, जो निकालना गुना करिए तो पाँच पच्चीस पच्चीस। अब खपत कितना हो गया पच्चीस, देखिए अंतर पाँच क्या भी आ रहा है। तो पहले आप बीस के जी खपत कर रहे थे, अब आप पच्चीस के जी खपत कर रहे हैं। तो पहले बीस के जी खपत कर रहे थे, तीन सौ बीस रुपया दाम था और बीस के जी खरीद रहे थे, तो कहीं ना कहीं सोलह रुपये के जी था, बात खत्म। अब तीन सौ बीस रुपये आप खर्चा कर रहे हैं और आपको पच्चीस के जी प्राप्त हो रहा है, तो आप वस्तु का दाम कहीं ना कहीं बारह रुपया अस्सी पैसा हुआ। ये भी तरीका अच्छा, ये भी तरीका अच्छा, आप डायरेक्टली यहाँ से उल्टा लिख दीजिए, कोई दिक्कत ही नहीं, ये तरीका बहुत अच्छा है, कोई कर, कुछ करना ही नहीं इस सवाल में। इस तरह के सवालों में बहुत ही इजी तरीका से हो जाएगा ये तरीका, क्योंकि यहाँ पे खर्च अपवर्तित, जहां भी खर्च अपवर्तित हो, जहां भी एक्सपेंडिचर अपवर्तित हो, नो चेंज हो, वही हो, तो आपको खपत जो दाम का उल्टा है वो कंज्यूमर और खपत का उल्टा होता है। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होगा, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होगा। अब मैं जो अगला तरीका बताऊंगा ये समझ लीजिए, अगला तरीका देखिए, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए पहले, ठीक है, फिर अगला तरीका बताऊंगा।
ओके, अब देखिए ये मैं इसलिए इतना बता रहा हूँ क्योंकि इस तरह का सवाल अगर आए ना तो आप इजीली सॉल्व करिए। एक तो आप एक्स पे कर सकते हैं, एक तो आप 320 का 20% निकाल के डायरेक्टली कर सकते हैं, बटा पाँच तो वर्तमान निकल जाएगा, जो भी रहेगा बटा पाँच करेगा वर्तमान निकल जाएगा। ओके, यहाँ तक के सवाल में कोई परेशानी नहीं हो रहा। अब क्या करना है, अब एक तरीका है, 20% कमी आया तो भाई 20% कमी का अर्थ तो समझ चुके होंगे, 20% कमी का एक बटा पाँच कहने का मतलब चार बटा पाँच, डायरेक्टली समझिए कि चार बटा पाँच है। ओके, कोई दिक्कत नहीं है। वस्तु का दाम पहले चार था, अब चार, अब पाँच था, अब चार हो गया। ओके, तो पहले पाँच था अब चार हो गया, पहले पाँच था अब चार हो गया। ओके, पहले पाँच था अब चार हो गया, तो हमको फिर से पाँच पे जाना है तो हमें एक बढ़ाना पड़ेगा। ओके, एक बटा चार करना पड़ेगा। ये जो अंतर होगा ना एक का, इसको एक लिखिए और नीचे में रखिए वस्तु का जो अभी का जो दाम है ना, ये अभी का जो वर्तमान कीमत है ना वो रखिए। ये क्या हो गया, बटा चार कर, बटा चार करना है। अब आप हमको एक चीज बताइए, ये जो देखिए ये चार क्या है भाई, आप एक बढ़ा रहे हैं चार से जाने के लिए, एक बढ़ा रहे हैं चार पे जाने के लिए, तो आपको यही रखना है एक बटा चार। ओके, अब देखिए ये एक केजी ज्यादा आपको, मतलब एक केजी, ये एक क्या मैंने यहाँ पर बढ़ाया तो यहाँ पे एक क्या है, ये ये आपका तो खपत का रेशियो आता है, ये क्या आता है भाई, खपत का रेशियो आता है, ये ध्यान रखिए, ठीक है, ये खपत का रेशियो आता है एक बटा चार। तो वस्तु का दाम पांच किलो, पांच किलो अधिक है, वस्तु का दाम कितना भैया, पांच किलो अधिक ले रहा हूँ, सॉरी पांच किलो अधिक मिल रहा है। आप बोलेगा एक अधिक मिल रहा है, एक का वैल्यू पांच के बराबर है तो चार का वैल्यू बीस के बराबर होगा कि नहीं बताइए, बीस के बराबर होगा, इजीली होगा। तो मैंने ये क्या बताया, ये क्या हो जाएगा भाई, ओरिजिनल वैल्यू। तो कहने का मतलब 20 किलो इस्तेमाल कर रहा था पहले, तो 320 रुपया में 20 किलो मिल रहा था, तो वस्तु का दाम 16 था। अब 5 किलो अधिक मिल रहा है तो 25 मिल रहा होगा, तो वस्तु का दाम 12.8 हो गया। ये भी तरीका सही है, ये भी तरीका डायरेक्टली आप इसको इस तरह से बनाया करिए, आपका सवाल इजी हो जाएगा। कैसे, देखिए क्या करना आपको, डायरेक्टली आपको इसका परसेंट कमी निकालना है। तो आपको पता चल गया कि भाई 5 से 4 हो गया, अब उसको आपको उल्टा जाना है, आपको एक बढ़ाना है कहां से, 4 से, आपको एक बढ़ाना है 4 से, एक बढ़ गया 5 किलो ज्यादा मिल रहा है, पहले कितना हो जाएगा 20 किलो। यही तो होगा, यही तो निकालना है इस सवाल में, और तो कुछ करना ही नहीं है। और मैंने ये बताया खपत आता है, ये कहता है खपत आता है, ये ध्यान रखिएगा। और जो चौंसठ तीन सौ बीस का बीस परसेंट निकाल रहे हैं तो वहां पर से क्या आ रहा था, कीमत आ रहा था, यहाँ पे खपत आ रहा है प्रारंभिक, कोई दिक्कत किन्हीं को नहीं है, क्योंकि आपने एक बढ़ाया चार पहुंचने के लिए, एक बढ़ाया पांच तक जाने के लिए, तो ये चार जो होता है ना, ये ओरिजिनल खपत होता है, ओरिजिनल खपत, ये तरीका। अब अगला तरीका क्या होगा, अगला तरीका भी बताते हैं आपको।
पांच तरीके बता रहे हैं, कोई ना कोई तरीका आपके दिमाग में घुसेगा। अगला क्या है कि 320 रुपया में 20 परसेंट की कमी होने पर कितना परसेंट, 320 में, अच्छा बताइए 320 में क्या मिल रहा है, पांच किलो अधिक मिल रहा है, बस ऐसे लिखना है, 320 में पांच किलो अधिक मिल रहा है और कुछ भी करना है नहीं। इंटू बीस परसेंट, ये क्या भाई बीस परसेंट इंटू क्या भाई बीस परसेंट। आप बीस परसेंट को बीस परसेंट लिखिए, कुछ अलग नहीं, कमी हो बढ़ोतरी हो कुछ हो, आप बीस को बीस लिखिए, ठीक है। बढ़ेगा सवाल, बढ़ने वाला भी आता है, ऐसा नहीं सवाल बढ़ने वाला भी आता है, वहां पर भी चीजें वही तरीके वही अपनाना है, कुछ नहीं। अब क्या करना आपको, अब जो आपको करना है भाई, आपको क्या ज्ञात करना है ना, आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो सीखना है आपको वो सीखिए। यहाँ पर जो 320 रुपया में पांच किलो अधिक मिल रहा है, अब आपका 20 परसेंट कमी हुआ है ना, तो 100 में 20 घटा के लिख दीजिए 80, 100 में 20 घटा के लिख दीजिए 80। जो यहां से निकलेगा सोल्व करने के बाद, 20 चौके 80, चौसठ पचे एक सौ बीस, सोलह चौके चौसठ, जो ये निकलता है, ये जो फॉर्मूला लग रहा है 320 में 5 किलो अधिक मिलता है, 20 बटा अस्सी कर दिए, 80 क्योंकि आपने 20 परसेंट का कमी हुआ, तो ये जो 16 किलो निकलता है ना, ये जो 16 निकलता है ना, 16 किलो नहीं, ये 16 जो निकला ना, ये रेट निकला है 16 रुपया। कौन सा रेट निकला है, ओरिजिनल रेट। ओरिजिनल कहने का मतलब प्रारंभ में कीमत क्या था भाई, 16 था, 16 रुपये केजी था। तो यहाँ से कुछ भी निकाल सकते हैं। जब 16 रुपये केजी है तो 320 रुपये में 20 किलो मिल जाएगा, ओके। और जब 20 किलो निकालनी है तो 5 किलो अधिक मिला था, कहीं ना कहीं 25 किलो मिल रहा था, यहाँ से बारह पॉइंट अस्सी निकाल सकते हैं। एक चीज निकालिएगा तो सब कुछ निकाल लीजिएगा, केवल एक चीज आपको ज्ञात होना चाहिए, आप सब कुछ निकाल सकते हैं। कैसे कि प्रारंभिक कीमत 16 है तो प्रारंभिक खपत 20 होगा, अब खपत पर 25 हो गया क्योंकि 5 किलो बढ़ा है तो आप कीमत बारह रुपये अस्सी पैसा हो गया। कोई दिक्कत कोई नहीं को हुआ। पांचों तरीका समझ में आ गया। अगले सवाल पे अप्लाई करिए। तो देखिए अगला सवाल आपका क्या है, अगला सवाल अगर आप देख रहे होंगे सेम बोला है कि चीनी की कीमत में 10 परसेंट की कमी होने पर धीरज को 400 रुपये में 200 किलो चीनी अधिक मिलता है। अब हमें क्या करना है, हमें तो पहले फॉर्मूला जो मैंने बताया उस फार्मूला से पहले बनाइए। तो उस फार्मूला से क्या बनाना है, देखिए 400 किलो सॉरी 400 रुपया में पहले ऊपर में हमेशा अमाउंट रखना है, कितना किलो अधिक मिल रहा है, 2 किलो इंटू दस परसेंट की कमी हो रहा है। हमने बोला कि कमी हो बढ़ोतरी हो कुछ हो ऊपर में वो लिख दीजिए बस। अब देखिए यहां से अगर 100 में से 10 घटा के 90 लिखिएगा, ये तो लिखना है, अगर कमी हो रहा है तो 100 घटाइए, बढ़ोतरी हो रहा है तो 100 में जोड़िए। तो यहाँ से क्या आपका निकलता है, यहाँ से जो निकलता है भाई ओरिजिनल कीमत निकलता है। क्या निकलता है, ओरिजिनल कीमत, प्रारंभिक कीमत क्या था, शुरुआत में कीमत क्या था, ये निकलता है, ठीक है। तो यहाँ से आप तो यहाँ पे निकालिएगा प्रारंभिक कीमत निकलेगा तो प्रारंभिक खपत निकल जाएगा, फिर यहाँ से 2 जोड़िएगा तो वर्तमान खपत निकल जाएगा, और फिर भागा देगा तो वर्तमान कीमत निकल जाएगा, ठीक है। तो हम पहले अप्लाई करके देख लेते हैं। तो देखिए सोल्व करते हैं, तो इसको पूरा काटेंगे, दस से यहाँ दो पच्चीस दस, दो सौ बटा नौ, ये दो सौ बटा नौ आ गया। क्या हो गया भाई? प्रारंभिक कीमत। मैंने बताया तो यहाँ से जो अगर यहाँ पे घटा के लिखते हैं तो प्रारंभिक कीमत ही ज्ञात होता है इस फॉर्मूला के थ्रू। ये आप दिमाग में बैठा लीजिए। इस फॉर्मूला का इस्तेमाल अगर कर रहे हैं, नीचे में अगर आपने घटा के या बढ़ा के लिखा है, यहाँ पे नब्बे, चाहे तो अगर दस परसेंट बढ़ोतरी बोलता एक सौ दस, तो यहाँ पे हमेशा प्रारंभिक कीमत ही निकलता है, ये आप दिमाग में रख लीजिए। तो देखिए चार सौ रुपया लेके गए मार्केट, चार सौ मार्केट ले गया और धीरज, और दो सौ बटा नौ रुपये के जी था, तो दो सौ बटा नौ को मैंने ऊपर कर दिया, ठीक है। तो पता चला कि इसको, इसको कितना मिल रहा है, अठारह के जी मिल रहा है। इसको कितना मिल रहा है भाई, अठारह के जी प्राप्त हो रहा। तो प्रारंभिक कीमत पूछे तो दो सौ बटा नौ के जी, और प्रारंभिक खपत पूछे तो अठारह के जी, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ से वर्तमान कीमत भी ज्ञात कर सकते हैं। तो वर्तमान कीमत की बात करेगा भाई, तो वर्तमान कीमत की, तो यहाँ से पहले वर्तमान खपत देख लेते हैं। वर्तमान खपत क्या बोल रहा है, दो किलो चीनी अधिक मिल रहा है, तो आप चीनी कितना मिल रहा होगा, बीस के जी। जब चार सौ बीस किलो चीनी ले रहे हैं तो बीस रुपये दाम भी होगा, बीस रुपये प्रति के जी दाम होगा, भागा देख के देख लीजिएगा तो बीस रुपये। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, हमने यहाँ पे अब डायरेक्टली सवाल में देखिए, मैं आपको एक तरीका बताऊंगा कि डायरेक्टली सवाल में आपका क्या पूछ सकता है। अगर सवाल में ये सब ना पूछे, सवाल में पूछे बताओ वर्तमान कीमत क्या है, वर्तमान खपत क्या है, बताओ कि अभी उस वस्तु का कीमत क्या है, अभी वस्तु का प्रेजेंट में what is the price, present price of the thing, जो भी चीज है हमारा चीनी का प्रेजेंट प्राइस क्या है। तो आपको ये करना, चार सौ में मिल रहा है दो किलो अधिक दस परसेंट कमी होने पर बटा सौ। जब वर्तमान प्रेजेंट में रहना है ना, ये देखना प्रेजेंट में रहना है ना, तो यहाँ पे कोई भी चीज नहीं, बस सौ लिख दो, कोई घटाना बढ़ाना नहीं है। सबसे अच्छा तरीका है। काटिए, आपका देखिए कितना आ जाएगा, बीस आ जाएगा, बीस रुपया आ गया। तो यहाँ पर से अगर चारों पूछता है तो केवल वर्तमान निकाल के सब जगह पहुंच जाइए, यहाँ पे घटाना है नहीं, सॉल्व कर दीजिए। तो वर्तमान निकाल के डायरेक्टली सबके पास पहुंच सकते हैं। वर्तमान अगर आप बीस रुपये के जी खरीद रहे हैं तो बीस के जी खपत कर रहे हैं वर्तमान में, लेकिन दो किलो अधिक है वर्तमान में, कहीं ना पहले अठारह किलो खरीद रहे थे तो पहले रेट भी दो सौ बटा नौ होगा। आप देख लीजिए भागा करके, अठारह के जी खरीद रहे हैं तो चार सौ में अठारह के जी खरीद रहे हैं तो रेट कितना होगा, दो सौ बटा नौ होगा कि नहीं बताइए। तो इस तरह से इस फार्मूला के थ्रू आप यूज कर सकते हैं। आप, मैं आपको बताता हूँ क्या भाई, सबसे जो अच्छा तरीका, जो सबसे अच्छा तरीका जो एग्जाम में रामबाण है कौन सा है, फ्रैक्शन मेथड। दस परसेंट की कमी, यहाँ पे देखिए चार सौ रुपया पहले भी खर्चा कर रहा है, चार सौ रुपया अभी भी खर्चा कर रहा है, लड़का बहुत समझ, समझ, समझदार है। ऐसा नहीं है कि दस परसेंट कमी हुआ है तो पैसा बचा के रख ले रहा है पैकेट में, नहीं, वो खरीद ले रहा है दो किलो चीनी अधिक में। तो चार सौ में दस की दस परसेंट कमी होने पर कहने का मतलब चालीस पे दाम कम गया, चार सौ का दस परसेंट कितना होगा, चालीस रुपया, और इस चालीस रुपया में दो किलो चीनी मिल रहा है। मैंने क्या बताया कि इसका परसेंट निकालिए और बटा दो कर दीजिए, बस निकल गया।
अभी चार सौ रुपया लेके जा रहा था, दस परसेंट कमी हुआ तो वही तीन सौ साठ रुपये में इसको मिल गया, तो चालीस रुपया उसका बच गया। और इसी चालीस रुपये में बोला कि नहीं भैया चालीस रुपया हमको मत दीजिए, हमको इसके बदले कुछ चीनी दे दीजिए, तो दो किलो दुकानदार चीनी दे दिया। तो पता चल गया कि अच्छा चालीस में दो किलो चीनी, चालीस रुपया रखने के बजाय दुकानदार ने दो किलो चीनी दे दिया, तो कहने का बीस रुपये के जी दाम था। और बीस रुपये के जी कौन सा दाम था भैया, तो वर्तमान दाम है। अभी खरीद रहे हैं तो अभी तो वर्तमान बीस रुपये दाम है, तो बीस के जी खरीद भी रहे होंगे अभी, पहले अठारह के जी खरीदे थे दो सौ बटा नौ। ये भी तरीका सही है, ये भी तरीका सही है भाई, बस दस परसेंट निकाल के बटा दो कर दीजिए, आपको प्रेजेंट प्राइस निकल जाएगा इस केस में, इस केस में प्रेजेंट प्राइस निकल जाएगा। अब क्या, अब तीसरा तरीका, तीसरा तरीका कि भाई ये तो खर्च अपवर्तित है, खर्च अपवर्तित है, चीनी के दाम में दस परसेंट कमी हुआ है, एक बटा दस कह सकते हैं दस परसेंट को, एक कमी हुआ, पहले वस्तु का दाम नौ था, दस था, अब वस्तु का दाम नौ हो गया। तो जब खर्च अपवर्तित तो दाम का उल्टा होता है खपत, तो खर खपत नौ हो गया, पहले खपत दस था, खपत सॉरी अब खपत सॉरी नौ से दस, कहने का मतलब दाम ये हमारा उल्टा होता है, पता है ना, कोई उल्टा, ये क्या भाई? हम्म, पहले ये क्या भाई? वर्तमान, ये लिखना भूलिएगा मत, ठीक है, ये भुला दीजिए कभी कभी। तो वस्तु दस रुपया में पहले दे रहा था, वस्तु नौ रुपया में दे रहा था, इसका उल्टा हो जाए खपत, क्योंकि ये खर्च अपवर्तित है। खर्च क्या है भाई, चार सौ रुपया ही खर्चा कर रहा है हमेशा। तो देखिए खपत पहले नौ के जी खरीद रहा था, अब दस के जी खरीद रहा था, एक के जी ज्यादा खरीद रहा है, किताब कह रहा है दो के जी ज्यादा खरीद रहा था, एक ये दो का वैल्यू एक के जी के बराबर है, ये दो के जी किताब बोल रहा है, हम बोले एक के जी, तो निकाल लीजिए यहाँ से नौ, आपके खपत कितना अठारह के जी, सॉरी आपका खपत कितना है, ये दो करिए तो क्या निकलेगा आपका, sorry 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 okay, यहाँ नौ करिए तो क्या पहले का खपत निकल जाएगा, अठारह हो गया, ठीक है, हम हट जाते हैं। अब देखिए अब यहाँ पे दस से गुना करिएगा तो दस दूनी बीस, ये कौन सा आ जाएगा, दस कौन सा है, ये वर्तमान है ना, वर्तमान खपत, तो वर्तमान खपत बीस आ गया। अब यहाँ से रेट निकाल सकते हैं, जो अगर चार सौ रुपया में बीस किलो खरीद पा रहे हैं तो बीस रुपये के जी होगा, चार सौ रुपये में अठारह के जी खरीद पा रहे हैं तो दो सौ बटा नौ के जी होगा। इस तरह से सवाल को कर सकते हैं, कोई भी तरीका से कर सकते हैं, कहीं भी आपको परेशानी नहीं होगा। अब जो अगला तरीका है, मैं इसलिए बार बता रहा हूँ क्योंकि इतना आप देखिए कोई भी तरीका, दस परसेंट कमी हुई है ना, दस परसेंट को आप लिखते हैं एक बटा दस, एक की कमी हुई है, कहने का मतलब नौ हो गया दस, पहले दस था अब हो गया नौ। अब इस नौ को दस पर ले आना तो एक बढ़ाना पड़ेगा, किसको बढ़ाना पड़ेगा, नौ को बढ़ाना पड़ेगा ना, बढ़े दस कैसे जाएगा, नौ से दस पे जाइएगा, तो ये एक को नौ पे ले आना, ये जो आता है मैंने बताया ऐसे इस तरीका का उपयोग करिएगा तो ये एक बटा जो नौ आया ना, ये क्या आएगा भाई, खपत का रेशियो आता है। तो एक के जी बढ़ाइएगा तब दस पे जाइएगा ना, एक के जी बढ़ाइएगा तब दस पे जाइएगा, तो एक के जी नहीं, किताब कह रहा है कि दो के जी बढ़ाना पड़ रहा है, कहीं पे कमाना ही पड़ेगा तो कमाना पे जगह पे कमाना रखिएगा एक के बदले, ठीक है। तो कहीं ना कहीं खपत अभी कितना होगा नौ, या एक का वैल्यू दो के बराबर तो नौ का वैल्यू अठारह के बराबर। ये अठारह के जी क्या आता है, मैंने बताया कि भाई ये आएगा आपका प्रारंभिक, हमेशा प्रारंभिक खपत आता है इस तरह के फार्मूला में।
ओके, प्रारंभिक खपत आया। तो ये ध्यान रखना कि कहाँ निकल रहा है। प्रारंभिक खपत क्या आ गया भाई अट्ठारह, आपका खपत कितना हो जाएगा भाई बीस, आपका कीमत कितना हो जाएगा भाई बीस, आपका कीमत प्रारंभिक कीमत कितना दो सौ बटा नौ। एक चीज निकालते हैं तो सारा चीज निकल जाता है। अब कैसे निकलता है आपको पता चल गया। तो मैंने जितना भी तरीका था, जितना भी पॉसिबल तरीका था, मैंने सारा बताया। अब अगले सवाल पे अप्लाई करिए, जो भी तरीका आपको अच्छा लगे वीडियो को पॉज करिए और वीडियो को बनाना स्टार्ट करिए। नहीं बनेगा अब पांचों तरीका से पहले बनाना सीखिए, फिर एग्जाम में एक तरीका उपयोग करना जो तरीका आपका एक्सपर्ट हो। पेन की कीमत में 20% की बढ़ोतरी होने पर <clears throat> तीन सौ रुपया में एक दर्जन पेन अधिक मिलता है। चलो देखिए, एक दर्जन पेन कम मिलेगा, ठीक है, क्योंकि 20% का बढ़ोतरी कर रहा है ना, तो पेन कम मिलेगा। जब दाम बढ़ गया तो आप उस जितना सामान पैसा ले जा रहे हैं तो उसमें तो कम ही मिलेगा ना, तो एक दर्जन पेन कम मिलता है। सवाल मिस्टेक है, ठीक है। 20% की बढ़ोतरी करने पर अवध को 300 रुपया में, सवाल है 300 रुपया में एक दर्जन पेन, तो एक लिख दिए, एक दर्जन पेन तो एक, एक का वैल्यू है एक दर्जन पेन का, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। तीन सौ रुपया में एक दर्जन, बीस परसेंट की बढ़ोतरी होने पर तो हमने क्या बोला बीस। अब वर्तमान निकाल लीजिए, वर्तमान में क्या है, प्रेजेंट में क्या है, तो प्रेजेंट में निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको, यहाँ पे सौ का सौ लिखना पड़ेगा, कोई मतलब है ही नहीं बढ़ाने घटाने से, ठीक है। तो जब यहाँ पे सौ रखते हैं तो आपको क्या निकला, बीस दिया साठ, ये साठ रुपये दर्जन था, क्या साठ रुपये दर्जन, साठ आया मतलब क्या हुआ साठ रुपया दर्जन, ये क्या आया अभी का दाम, प्रेजेंट प्राइस। जब यहाँ पे सौ रखेगा तो प्रेजेंट प्राइस, और यहाँ पे अगर एक सौ बीस रखते तो निकलता आपका पहले वाला प्राइस। तो साठ रुपये दर्जन प्रेजेंट प्राइस है, तो अभी कहीं ना कहीं पाँच दर्जन मिल रहा होगा तीन सौ रुपये लेके आने पे। लेकिन अब एक दर्जन कम मिल रहा था, कहीं ना कहीं चार दर्जन मिल रहा होगा, तो पहले कीमत कितना होगा पचहत्तर रुपये। यहाँ से निकाल सकते हैं तीन सौ बटा चार, तो पचहत्तर रुपये कीमत था पहले। मिस्टेक हुई है। तो देखिए इस सवाल में देखिए कहाँ मिस्टेक हो रहा था, इसको पाँच दर्जन पेन अभी मिल रहा है वर्तमान में, क्योंकि वर्तमान में साठ रुपया है। तो यहाँ बोला क्या एक दर्जन पेन कम मिला, ये कमा हुआ है, कहने का मतलब कि स्टार्टिंग में छः था, जोड़ना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे क्या लिखा है कि एक दर्जन पेन कम मिलता है, एक दर्जन पेन कम मिलता है जो कि पाँच के बराबर है, कमा हुआ वजन है, ठीक है, ये कमा हुआ वजन है। तो छः, तो तीन सौ को छः से भाग देते हैं पचास आएगा, ठीक है, यह ध्यान रखिए, ठीक है, पचास। इस तरह सवाल का उत्तर आपको आ सकता है पचास से साठ। देखिए अब इसको ये आप ये तरीका बनाएं, अब इसका और एक और तरीका तरीका क्या होगा, देखिए बीस, यहाँ पे देखिए सवाल में मिस्टेक है कमी, ओके, बीस परसेंट की बढ़ोतरी होने पर तीन सौ में, आपको कुछ नहीं करना, बीस परसेंट की बढ़ोतरी हुआ, कहने का मतलब एक की बढ़ोतरी हुआ पाँच से, एक बटा पाँच करते हैं ना तो एक छः हो गया, तो वस्तु का दाम पहले पाँच था अब हो गया छः, ये समझिए कि वस्तु का दाम पहले पाँच था, अब वस्तु का दाम छः हो गया, इसका उल्टा हो जाएगा खपत का रेशियो। ये आपको एकदम कंफर्म रखना है दिमाग में, खपत का रेशियो छः हो गया अब पाँच से। तो खपत का रेशियो में कितना कमी आया भाई, पहले छः यूज कर रहा था, अब पाँच यूज कर रहा है, एक कम गया। किताब भी बोल रहा है कि एक दर्जन कम यूज कर रहा है, हम कहेंगे किताब भी एक दर्जन कम बोल रहा है, हम भी एक दर्जन कम बोल रहे हैं। आपको निकालना है क्या, निकालना है आपको कुछ भी निकालिए। अगर छः गुना करिएगा तो स्टार्टिंग में खपत निकल जाएगा, पाँच गुना करिएगा तो अभी का खपत निकल जाएगा, प्रेजेंट है, तो यहाँ से रेट भी निकाल सकते हैं, तीन सौ बटा पाँच तो ये साठ, तीन सौ पाँच, तीन सौ बटा छः तो ये पचास। इस तरह से इस सवाल का उत्तर आएगा। और बाकी जो तीन तरीके वो आपको इस्तेमाल करना है, ठीक है। तो आज के सेशन में इतना ही रखते हैं, फिर अगले सवाल में चलेंगे, अगले में तरीके में अलग-अलग सवाल की हम चर्चा करेंगे। चलिए तब तक के लिए धन्यवाद।